हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप ही के चैनल Traders Zone में। आज हम बात करेंगे yes bank के बारे में। जैसे कि आपने देखा ही है, निफ्टी और बैंक निफ्टी में बड़ी गिरावट थी, ले-, लेकिन yes bank opposite direction में चल रहा था। उसके पीछे तीन बड़े कारण हैं फ्रेंड्स। क्या-क्या कारण है वो हम आगे वीडियो में देखेंगे और इसके रिलेटेड दो पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आए हैं वो हम देखेंगे क्या निकल कर आए हैं और उसका असर आपको सीधा-सीधा yes bank पर देखने को मिल रहा है। एक बोर्ड मीटिंग कंडक्ट की गई थी 11 फरवरी 2022 को और उसमें बड़े डिसीजंस लिए गए हैं। उस डिसीजन का सीधा-सीधा फ़ायदा yes bank को होता हुआ दिख सकता है। किस लिए मैं कह रहा हूँ वो भी हम आगे देखेंगे फ्रेंड्स। अगर आपने yes bank में निवेश किया है या निवेश करने के लिए सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। एंड तक बने रहिए। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं एक रिमाइंडर देना चाहता हूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले मिले। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं एक डिस्क्लेमर के साथ। सबसे पहले तो हम बैंक निफ्टी देख लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं 1.27% की इसमें गिरावट हुई है और लगभग 500 पॉइंट्स टूट चुका है बैंक निफ्टी। इसने क्लोजिंग दी है 38,517 पर और दूसरी तरफ yes bank ने क्लोजिंग दी है फोर्टीन रुपीज़ फाइव पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में देखें तो 1.44% की तेज़ी देखने को मिली है yes bank में, जबकि सभी बैंकिंग स्टॉक्स में और बैंक निफ्टी में गिरावट थी। अगर आप इसका पॉजिटिव साइड देखें तो इसने फोर्टीन रुपीज़ के ऊपर क्लोजिंग दी है और आप यहाँ देख सकते हैं जिस तरह का मोमेंट लिया है एंड ऑफ the day, ये इंडिकेट करता है मंडे इसमें तेज़ी कंटिन्यू रह सकती है। ये ओपन हुआ था थर्टीन रुपीज़ एटी फाइव पैसे पर और ये हाई लगाया फोर्टीन रुपीज़ ट्वेंटी पैसे और लो लगाया थर्टीन रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे। Yes bank ने दोबारा एक अपॉर्चुनिटी दी थी जो शेयर होल्डर्स मिस कर गए थे बारह रुपये पर। वो बारह रुपये पर गया था और तब मैंने आपको सजेस्ट भी किया था इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। जिन लोगों ने भी फ्रेश बाइंग की थी उन्हें एक अच्छा प्रॉफिट दिखा रहा होगा और मैंने आपको सजेस्ट भी किया था जब ये ट्वेल्व फिफ्टी पर भी आया था और थर्टीन रुपीज़ पर भी आपको सजेस्ट किया था। जिन लोगों ने सुना नहीं, अब दोबारा से कहता हूँ फोर्टीन रुपीज़ का भी एक अच्छा लेवल है, यहाँ पर भी आप निवेश कर सकते हैं क्योंकि yes bank आने वाले समय का एक मल्टीबैगर स्टॉक है। कई लोग सोचते हैं कि yes bank डूब जाएगा या वापस से टेन रुपीज़ चला जाएगा या एट रुपीज़ चला जाएगा। उनकी जानकारी के लिए बता दूं, अब ये पहले वाला yes bank नहीं रहा है। इसमें काफ़ी सुधार देखने को मिल रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर और बड़े प्लान्स पाइपलाइन में हैं और काफ़ी सारे प्लान्स इंप्लीमेंट भी हो रहे हैं। जैसे कि आपने देखा ही है, 11 फरवरी 2022 को मीटिंग कंडक्ट की गई थी, उसमें एक अप्रूवल मिल गया है। वो हम आगे न्यूज़ सेक्शन में बात करेंगे फ्रेंड्स।
चलिए अब हम एनएसई पर देख लेते हैं कैसा कारोबार है। यहाँ आप देख सकते हैं बाइंग क्वांटिटी या बाइंग क्वांटिटी की जगह पर 18 लैक्स 18,000 के अभी भी मार्केट क्लोज होने के बाद बाइंग ऑर्डर्स लगे हुए हैं, जो कि एक पॉजिटिव इंडिकेशन है फ्रेंड्स। अगर हम क्वांटिटी ट्रेडेड देखें तो क्वांटिटी ट्रेड हुई है 10 करोड़ 51 लाख 69,000 की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है 3 करोड़ 20 लाख 31,000 की। परसेंटेज में देखें तो 30.46% की डिलीवरी उठाई गई है, जो कि एक बहुत अच्छा परसेंटेज है। फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में वॉल्यूम में बढ़त देखने को मिल रही है फ्रेंड्स। जनरली तो ये 5 करोड़, 6 करोड़ या 7 करोड़ तक एंड हो जाता था, लेकिन इस बार वॉल्यूम में एक बड़ी बढ़त देखने को मिल रही है। ये भी एक पॉजिटिव साइन है। पहला तो ये फोर्टीन रुपीज़ के ऊपर क्लोजिंग दिया है और आप देख सकते हैं बाइंग ऑर्डर्स भी लगे हुए हैं 18 लैक्स 18,000 के और वॉल्यूम में भी बढ़त देखने को मिल रही है। ये पॉजिटिविटी के संकेत है, हमें समझना चाहिए। और इसका अब तक का 52 वीक हाई है सिक्सटीन रुपीज़ नाइन्टी पैसे और मुझे लगता है कि जल्द से जल्द ये अपना 52 वीक हाई भी ब्रेक करता हुआ दिख सकता है। चलिए अब हम बीएसई पर भी देख लेते हैं कैसा कारोबार है। यहाँ क्वांटिटी ट्रेडेड है टू करोड़ फोर्टी टू लैक्स की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है 98 लैक्स 90,000 की। परसेंटेज में देखें तो लगभग 50% की डिलीवरी उठाई गई है। बीएसई पर भी एक अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। चलिए अब हम वॉल्यूम एनालिसिस भी कर लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं वन मंथ का एवरेज है 12 करोड़, वन वीक का एवरेज 12 करोड़, थर्सडे इसमें 8 करोड़ का वॉल्यूम था और फ्राइडे 13 करोड़ का वॉल्यूम। आप देख सकते हैं लगातार वॉल्यूम में बढ़त देखने को मिल रही है, जबकि मार्केट में गिरावट हो रही है, लेकिन yes bank में हाई वॉल्यूम में बाइंग हो रही है और अच्छी मात्रा में डिलीवरी भी उठाई जा रही है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वार्टरली रिजल्ट देख लेते हैं। किसी भी कंपनी को जज करने के लिए उसका क्वार्टरली या ईयरली रिजल्ट देखा जाता है, उससे हमें पता चलता है कंपनी कैसे परफॉर्म कर रही है और इसमें निवेश करना चाहिए या नहीं निवेश करना चाहिए। यहाँ आप देख सकते हैं पिछले तीन क्वार्टर से लगातार ये प्रॉफिट पोस्ट करता हुआ आ रहा है। अगर हम जून के महीने में देखें तो 207 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट किया था। अगर हम सितंबर 2021 में देखें तो 226 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट किया था। अगर हम दिसंबर जो कि रिसेंट क्वार्टर था उसमें नेट प्रॉफिट देखें तो 266 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट किया है। तो आप देख सकते हैं लगातार ये प्रॉफिट पोस्ट करता हुआ आ रहा है पिछले तीन क्वार्टर से, जो कि एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। और जिस तरह के डिसीजंस लिए जा रहे हैं मैनेजमेंट के द्वारा, उससे मुझे लगता है कि ये आने वाले छः महीने के अंदर अंदर 25 से 30 रुपए का टारगेट भी अचीव करता हुआ दिख सकता है। चलिए हम देख लेते हैं बोर्ड मीटिंग का आउटकम क्या आया है, यानी नतीजे क्या आए हैं और किस तरह के डिसीजंस लिए गए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं Yes Bank board approve seeking investors not for early redemption of bonds worth rupees 1764 crore.
Yes bank की एक बोर्ड मीटिंग हुई थी जिसमें इन्वेस्टर्स का अप्रूवल लिया गया है और उन्होंने अप्रूवल दे भी दिया है रिडम्पशन ऑफ बॉन्ड्स के लिए, जो कि 1764 करोड़ का है। ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है yes bank के लिए और yes bank के शेयर होल्डर्स के लिए फ्रेंड्स। अगर हम इस इंपॉर्टेंट न्यूज़ को कंटिन्यू करें तो आप यहाँ देख सकते हैं Yes Bank board on Friday approved proposal to seek investors nod for early redemption of bonds worth rupees 1764 crore. Friday जो मीटिंग हुई थी उसमें 1764 करोड़ के रिडम्पशन ऑफ बॉन्ड्स अप्रूव कर दिए गए हैं इन्वेस्टर्स के द्वारा। अगर हम इस सेकेंड पैरा को पढ़े तो यहाँ आप देख सकते हैं इन्वेस्टर्स का अप्रूवल मिला है early redemption of base 2 compliant lower tier 2 and upper tier 2 bond instrument subject to necessary approval. Redemption of bonds का अप्रूवल मिल चुका है। अगर हम इस इंपॉर्टेंट न्यूज़ को कंटिन्यू करें तो यहाँ आप देख सकते हैं total 8 bonds issuance that were issued during June to December in 2021 for early redemption. जो जून से दिसंबर 2012 में 8 बॉन्ड्स इशू किए गए थे वो बॉन्ड्स मैच्योर हो रहे हैं 2022 में और 2027 में, और उन बॉन्ड्स को अर्ली यानी कि समय से पहले ही रिप्लेस किया जा रहा है नए बॉन्ड्स के द्वारा। कई लोगों के मन में क्वेश्चन रहेगा अर्ली रिडम्पशन बॉन्ड्स क्या होते हैं और इससे बैंक को क्या फ़ायदा रहेगा। ये एक तरीके के बॉन्ड्स होते हैं जो जब भी इंटरेस्ट रेट कम होता है तो उसे मैचअप करने के लिए या एक तरीके में बैंक को किसी लॉस से प्रोटेक्ट करने के लिए ये बॉन्ड्स को इशू किया जाता है। फ्रेंड्स, हमें समझना चाहिए कंपनी बड़े स्टेप्स ले रही है और सबको लग रहा था इस बोर्ड मीटिंग में एआरसी के रिलेटेड कुछ अप्रूवल आएगा, लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ नहीं दिखा है फ्रेंड्स। अभी भी हमें इंतज़ार करना होगा एआरसी को लेकर, और एआरसी को लेकर हमें होप छोड़ना नहीं चाहिए फ्रेंड्स। उम्मीद पर दुनिया कायम है। मुझे लगता है जल्द से जल्द एआरसी पर भी अप्रूवल आने की पूरी संभावना है फ्रेंड्स, क्योंकि आपने देखा ही है प्रशांत कुमार जी ने yes bank के सारे एनपीए ज़ीरो कर देने की बात कही थी और इसके लिए एआरसी लाने की भी बात कही थी फ्रेंड्स। मार्केट में बढ़ चढ़ कर एक न्यूज़ निकल कर आई है जिसमें कहा जा रहा है सर्बरस फाइनलाइज हो सकता है क्योंकि ये एक टॉप बिडर है कंपेयर टू अदर इन्वेस्टर्स। बाकी इन्वेस्टर से कंपेयर करें तो इसने टॉप बिडिंग दी है। yes bank तो सिर्फ एक्सपेक्ट कर रहा था पचास हज़ार करोड़, लेकिन सर्बरस पचपन करोड़ देने के लिए भी रेडी हो चुका है। इससे yes bank के सारे एनपीएज ज़ीरो हो जाएंगे और जो बैड लोन्स है वो भी ज़ीरो हो जाएंगे फ्रेंड्स। हमें समझना चाहिए इस समय yes bank पॉजिटिव डायरेक्शन में चल रहा है और जिस तरह के डिसीजंस लिए जा रहे हैं मैनेजमेंट के द्वारा वो काफ़ी प्रशंसनीय है।
जिन लोगों ने बारह रुपये, तेरह रुपये पर मिस कर दिया, उन्हें मैं सजेस्ट करूँगा चौदह रुपये पर भी एक अच्छी बाइंग लेवल है, यहाँ पर भी आप फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। अगर आपने इसे भी मिस कर दिया तो मुझे लगता है कि आप बाद में बहुत पछताने वाले हो। जो लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाह रहे हैं या ऑलरेडी निवेश कर चुके हैं लॉन्ग टर्म के लिए, यानी कि तीन से पाँच साल, मैं उन्हें सजेस्ट करूँगा कि होल्ड करके चलिए, आपको दुगना या तिगना फ़ायदा होता हुआ दिख सकता है तीन से पाँच साल में। और जो शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं या इन्वेस्टेड है, उन्हें भी मैं सजेस्ट करूँगा होल्ड करके चलिए, आपको सत्रह रुपये, अठारह रुपये का टारगेट जल्द से जल्द देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज़ थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेकर इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे लाइक कर कर इनकरेज करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की latest news सबसे पहले मिले।